Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बात करने वाली हूँ जो आपके लिए जानना बहुत बहुत ज़रूरी है। रिसेंटली कैंसर के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, मतलब जिसे देखो उसे कैंसर हो रहा है। किसी को लिवर कैंसर है तो किसी को ब्लड कैंसर है, किसी को breast cancer है तो किसी को cervical cancer है। एंड इन सब के रीज़न्स होते हैं हमारे अपने ही वातावरण में, हमारे अपने ही घर में। बहुत सारे केमिकल्स हम डेली बेसिस पर यूज़ करते हैं और ये केमिकल्स ही हमारे आ, कैंसर का कारण बनते हैं। हालांकि ये लगभग नामुमकिन है कि हम घर की हर एक चीज़ की जांच करें कि वो हमें नुकसान तो नहीं पहुंचा सकती, लेकिन जिन चीज़ों के बारे में हम सुनिश्चित हैं, हमें पता है कि ये कैंसर का ख़तरा बढ़ा रही हैं, तो उनसे तो हमें एटलीस्ट दूर रहना चाहिए। तो आज कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में बात करूँगी जो कि कैंसर के जोखिम को बढ़ाने का काम करती हैं। वेल, सबसे पहले बात करते हैं नॉन स्टिक कुकवेयर की, नॉन स्टिक बर्तनों की। आप नॉन स्टिक बर्तनों में खाना पकाती हैं तो फिर सावधान हो जाइए। एक स्टडी में पाया गया है कि नॉन स्टिक बर्तनों में खाना पकाने से कैंसर को बढ़ावा देने वाले तत्व कार्सिनोजेन हमारे शरीर में पहुंचते हैं और ये breast cancer, cervical cancer का कारण बनते हैं। तो अगर आप भी नॉनस्टिक के बर्तनों में खाना पक, पकाते हैं तो प्लीज़ अवॉइड कीजिए नॉनस्टिक के बर्तनों में खाना पकाना। वेल, देखने में तो ये बर्तन बहुत ही सुंदर लगते हैं, हमें अट्रैक्ट भी करते हैं और हम सब चाहते हैं कि हमारी किचन में अच्छे से अच्छे नॉनस्टिक बर्तन हो, लेकिन प्लीज़ अवॉइड कीजिए बिकॉज़ ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपकी स्वास्थ्य को, हेल्थ को ख़राब कर रही हैं। दूसरी जो चीज़ हम लेडीज़ यूज़ करती हैं वो है पैराबिन्स यूज़ chemical. Makeup products, moisturisers और हेयर केयर प्रोडक्ट्स ख़रीदते समय हमेशा उन पर देखें कि इसमें पैराबिन्स हैं या नहीं। कई रिसर्चेज में इनके इस्तेमाल से breast cancer जैसे रोगों की आशंका जताई गई है। बाज़ार में ऐसे कई कॉस्मेटिक्स मौजूद हैं जो कि पैराबिन्स फ्री हैं, तो आप उन्हें अपने लिए चूज़ करें। पैराबिन्स वाले मेकअप प्रोडक्ट्स या स्किन केयर प्रोडक्ट्स प्लीज़ ना ख़रीदें क्योंकि ये कई तरह के कैंसर का रीज़न बन रहे हैं। तीसरी जो चीज़ आप अवॉइड करें, जो मैंने भी अभी रिसेंटली बंद की है, वो है प्लास्टिक की बॉटल्स। पानी पीने के लिए प्लास्टिक की बॉटल्स को प्लीज़ प्लीज़ मत यूज़ कीजिए। कांच की बॉटल्स आप ख़रीद लीजिए, उनको यूज़ कीजिए। प्लास्टिक की बोतल का पानी कैंसर की वजह भी हो सकता है। प्लास्टिक की बोतल जब धूप या ज़्यादा तापमान की वजह से गर्म हो जाती है तो प्लास्टिक में मौजूद नुकसानदेह केमिकल रिलीज़ होने लगते हैं।
इन केमिकल्स का नाम है डाइऑक्सिन्स। ये डाइऑक्सिन्स पानी में घुलकर हमारे शरीर में पहुंचता है और डाइऑक्सिन हमारे शरीर में मौजूद कोशिकाओं पर बुरा असर डालता है। इसकी वजह से महिलाओं में breast cancer का खतरा भी बढ़ जाता है। तो प्लीज़ प्लास्टिक की बॉटल्स अवॉइड कीजिए। बच्चों को, बड़ों को कभी भी प्लास्टिक की बॉटल्स नहीं यूज़ करनी चाहिए। जहाँ तक हो सके या तो तांबे के बर्तन में रखा पानी पिएं या स्टील की बॉटल्स लें या कांच की बॉटल्स लें, लेकिन प्लीज़ प्लास्टिक की बॉटल्स आप अवॉइड कीजिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट है फॉयल पेपर। फॉयल पेपर में गरम-गरम खाना डालना भी कैंसर का रीज़न बन सकता है, तो फॉयल पेपर भी यूज़ मत कीजिए। आप क्या कीजिए, मलमल के कपड़ों के छोटे-छोटे you know रुमाल टाइप नैपकिन्स बना लीजिए और उसमें रोटी को रोल करके बच्चों के टिफ़िन में डालिए, लेकिन फॉयल पेपर यूज़ करना अवॉइड कीजिए, ये भी कैंसर का रीज़न हो सकता है। नेक्स्ट थिंग है कैंडल्स। हम you know बहुत सारी फैंसी फैंसी कैंडल्स अपने घर में ला कर के रखते हैं, you know aroma therapy वाली कैंसर कैंडल्स या फिर पैराफिन की जो मोमबत्तियाँ होती हैं वो अवॉइड कीजिए। जो पैराफिन की मोमबत्तियाँ होती हैं या कैंडल्स होती हैं, उनसे निकलने वाला हानिकारक धुआं आपके फेफड़ों के कैंसर का रूप ले लेता है। इसलिए मोमबत्ती से निकलने वाले धुएं का स्वास्थ्य पर हानिकारक असर पड़ने में कई वर्ष लगते हैं, लेकिन यस, अगर आप डेली बेसिस पर अरोमा कैंडल्स का यूज़ करते हैं और वो पैराफिन से बनी हुई हैं तो प्लीज़ आप उनको यूज़ करना बंद कीजिए। एंड नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है टिन के डिब्बे में बंद खाने वाली चीज़ें, यानी कैंड फूड। कैंड फूड लोग बड़ी मस्ती से खाते हैं, मज़े से खाते हैं, बहुत सारे घरों में खाया जाता है। Canned pineapple, canned sweet corns, olives, है ना, तो ये सब चीज़ें भी अवॉइड कीजिए। कैंड फूड कैंसर का रीज़न बन सकता है। कैन के जो अंदरूनी परत होती है उसमें बीपीए नाम का एक केमिकल पाया जाता है और ये केमिकल शरीर के लिए काफ़ी नुकसानदायक है, तो कैन प्रोडक्ट्स भी आप अवॉइड कीजिए। एंड नेक्स्ट जो चीज़ है वो है फल और सब्जियाँ। अब आप कहोगे कि हम तो रोज़ मंडी से फ्रेश सब्जियाँ फ्रूट्स लाते हैं, वो कैसे हानिकारक है हमारे लिए। वेल, हम बाज़ार से जिस फल और सब्जी को ताज़ा समझकर घर लेकर आ रहे हैं उन्हें ताज़ा बनाए रखने के लिए बहुत से केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है। कई बार फल और सब्जी धोने से भी ये केमिकल्स साफ़ नहीं होते हैं और ये केमिकल कैंसर का कारण भी बन सकते हैं। इससे बचने के लिए आप ऑर्गेनिक फ्रूट्स और सब्जियों का इस्तेमाल करें, या फिर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जब आप मार्केट से लेकर के आएँ तो एक भगोने में थोड़ा पानी डाल दें और उसमें थोड़ा सा नमक या फिर थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर मिला दें और सब्जियों को कुछ देर के लिए उस सॉल्यूशन में रखें। इससे उनके सारे केमिकल्स वगैरह जो है वो निकल जाएंगे। तो प्लीज़ इन चीज़ों का ध्यान रखिए, क्योंकि कैंसर एक बहुत बड़ी बीमारी बनता जा रहा है। मतलब 20 साल से लेकर के 50 साल 60 साल के लोगों को कैंसर हो रहा है। एंड you know sometimes ऐसा फील हो रहा है कि सर्दी जुकाम जैसे होता है ना, वायरल होता है, वैसे सबको कैंसर हो रहा है। तो प्लीज़ हमें खुद ही पहल करनी है अपनी हेल्थ के लिए।
हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाइए, एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए डेली थर्टी मिनट्स की और इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। रियली हमारी हेल्थ हमारे हाथों में है और हम थोड़े से जागरूक हो जाएं तो काफ़ी सारी हेल्थ प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। लाइक का बटन नीचे है, उसे तो आपने दबाना ही है और इस वीडियो को आपने शेयर भी करना है, कमेंट भी करना है। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन दबाएं, इससे आपको मिल जाएंगे नोटिफिकेशंस जब भी मैं कोई नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूंगी। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगी आपसे एक अच्छे से हेल्थ टिप या फिर ब्यूटी वीडियो के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself, bye bye.